नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। नताशा नरवाल को अपने पिता के अंतिम संस्कार के लिए मिली जमानत। मोदी सरकार की मदद के बिना राज्य लड़ रहे हैं कोविड की जंग। 2021 अर्थव्यवस्था को होगा कोविड। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तीन लाख छाछठ हजार एक सौ इकसठ नए मामले, एक दिन में तीन हजार सात सौ चौवन मरीजों की मौत। और आखिर में Algeria के हीरक आंदोलन ने प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगाने के सरकार के फैसले की निंदा की। वरिष्ठ वैज्ञानिक और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के वरिष्ठ सदस्य महावीर नरवाल का रविवार शाम को कोरोना वायरस से निधन हो गया। कुछ दिनों पहले ही उनके संक्रमित होने की पुष्टि हुई थी। उनकी बेटी नताशा नरवाल एक स्टूडेंट एक्टिविस्ट हैं, जो दिल्ली दंगों में कथित षड्यंत्र करने के आरोप में अभी भी जेल में बंद है। नताशा के एक छोटे भाई आकाश अकेले बचे हैं, जो खुद भी कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। फिलहाल वो इस समय होम आइसोलेशन में हैं। महावीर नरवाल, जो भारत ज्ञान विज्ञान समिति से जुड़े एक कार्यकर्ता थे, डॉक्टर नरवाल छात्र आंदोलन से भी खुद भी सक्रिय रहते हुए इमरजेंसी के दौरान 11 महीने तक जेल में रहे। वे वर्तमान में भारत ज्ञान विज्ञान समिति के राज्य अध्यक्ष थे। वे ताउम्र कम्युनिस्ट पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता रहे। अपनी बेटी नताशा से एक बार भी मुलाकात नहीं हो सकी, जिन्होंने यूएपीए के तहत गिरफ्तार होने के बाद लगभग एक साल जेल में बिताया। रिपोर्ट्स के मुताबिक नरवाल ने शनिवार को एक अदालत से संपर्क कर अपने बीमार पिता से मिलने की अनुमति मांगी थी। इस संबंध में की अगली सुनवाई सोमवार को होने वाली थी। आज सुनवाई के दौरान उन्हें 3 सप्ताह की अंतरिम जमानत दे दी गई है और अब वे अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल होंगी। परिवार के करीबियों ने बताया कि महावीर नरवाल का अंतिम संस्कार नताशा के बाहर आने के बाद चंद करीबी लोगों के साथ कोरोना प्रोटोकॉल के तहत किया जाएगा। पिछले साल केंद्र सरकार ने 22 अप्रैल की शुरुआत में घोषणा की कि वह Covid 19 आपातकालीन प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली की तैयारी के लिए 15,000 करोड़ रुपए का पैकेज ला रही है, जिसका उद्देश्य Covid 19 से उत्पन्न खतरे को रोकना, पता लगाना और उस पर प्रतिक्रिया करना था। संसद में पेश एक सवाल के जवाब में स्वास्थ्य मंत्री ने 16 मार्च 2021 को संसद को बताया कि इस पैकेज के तहत राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को 12 मार्च 2021 तक 6,815.61 करोड़ रुपए तक जारी किए जा चुके हैं। मंत्री ने अपने जवाब में उन सभी राज्यों की सूची दी जिन्हें यह राशि आवंटित की गई। यह सहायता उन अधिक शहरीकृत राज्यों को दी गई जहां कोविड के मामले अधिक थे।
इनमें से कुछ उन्हें कुछ सौ करोड़ रुपए मिले, जिनमें महाराष्ट्र को पाँच सौ बानवे दशमलव आठ दो करोड़ रुपए, तमिलनाडु को सात सौ तिहत्तर दशमलव दो चार करोड़ रुपए, दिल्ली को छह सौ इक्यावन दशमलव चार एक करोड़ रुपए, जबकि काफी हद तक ग्रामीण और पिछड़े राज्यों को बहुत ही कम मिला। उनमें बिहार को एक सौ चौसठ करोड़ रुपए, छत्तीसगढ़ को चौहत्तर दशमलव दो एक करोड़ रुपए, झारखंड को सत्तावन दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए, असम को एक सौ अस्सी दशमलव शून्य चार करोड़ रुपए आदि मिले थे। इसके अलावा अब तक 18 से 44 वर्ष के आयु के वर्ग के 44 करोड़ से अधिक लोगों के टीकाकरण के खर्च की जिम्मेदारी भी राज्य सरकारों पर डाल दी गई है और उन्हें निजी टीका निर्माताओं से टीका खरीदने के निर्देश दिए गए। यह राज्यों के खजानों और को और खा, अधिक खाली कर देगा और यह राज्यों को टीका खरीदने के लिए वैक्सीन कंपनियों के एक अप्रिय युद्ध में झोंक देगा। भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां इस तरह की नीति है जिसके तहत राज्यों को खुद टीके खरीदने के लिए कहा गया है। महामारी के प्रति मोदी सरकार की नीति की एक, एक ही विशेषता है जिसे माना जा सकता है, वह कि जितना संभव हो उतना खर्च कम करो और सारा काम निजी क्षेत्र को सौंप दो।
पिछले साल पूरे दुनिया में महामारी छाई हुई थी, पिछले साल पूरे दुनिया में रिसेशन छाया हुआ था, महामंदी पूरे दुनिया में थी। इस साल वैसा नहीं है। अमेरिका में महामारी का कर्व, कोविड का कर्व कम हो रहा है, यूके में कम हो रहा है, इसराइल में कम हो रहा है, चीन में तो बहुत पहले बंद हो चुका है, यूरोप में धीरे धीरे कम हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया निकल रहा है, सभी धीरे धीरे इससे निकल रहे हैं। और इसका मतलब क्या है कि इस साल अगले छः सात महीनों में ये सारे जितने भी बड़े इकोनॉमी है, यहाँ पर फिर से विकास दर बढ़ेगा, यहाँ पे फिर आय बढ़ने लगेगी, लोग चीजें खरीदने लगेंगे, उत्पादन बढ़ेगा। और उससे क्या होगा, जो भी कच्चा माल हमारे देश में भी खरीदा जाता है, दुनिया भर में उसका दाम बढ़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। पिछले साल ये दाम घटे थे, इसलिए कॉर्पोरेट का मुनाफा बढ़ा था, कच्चे माल का दाम घटा था, मुनाफा बढ़ा था। इस साल क्या हो रहा है, कच्चे माल का दाम ऑलरेडी बढ़ने लगा है, पूरे दुनिया में बढ़ने लगा है, चाहे वो आप जिसको कमोडिटीज कहते हैं, ये कच्चे माल को, वो सारा फिर से बढ़ रहा है। चाहे आप ले लीजिए सीमेंट, चाहे आप ले लीजिए स्टील, चाहे आप ले लीजिए कोयला, और चाहे आप ले लीजिए जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्रूड ऑयल यानी कच्चा तेल जिससे पेट्रोल डीजल वगैरह बनता है, इन सब के दाम बढ़ रहे हैं फिर से। क्यों? क्योंकि बाकी देशों में, बड़े इकॉनमियों में मांग फिर से वापस आ गई है। इनके दाम जब बढ़ रहे हैं, चाहे हमारे देश में खरीदने वाला हो या नया हो, क्या होगा, जो कंपनियां खरीद रही हैं कच्चा माल अपने, अपने जो सामान बनाते हैं उत्पादन के लिए, उनका खर्चा बढ़ जाएगा।
जब उनका खर्चा बढ़ जाएगा तो क्या होगा? आप देखिए कि उन, जब खर्चा बढ़ता है तो क्या करते हैं कंपनियां, अपना जि, जिस दाम पर वो चीजें बेचते हैं उसको बढ़ा देते हैं। लेकिन अगर लोगों के पास में हाथ में पैसा नहीं है, वो नीचे जा रहा है, तो क्या होगा? कंपनियों को भी दाम घटाना पड़ेगा अपना माल बेचने के लिए। तो हम क्या देख रहे हैं, इनपुट कॉस्ट यानी कच्चे माल का दाम बढ़ेगा और साथ में जिस दाम पर वो चीजें बेच रहे हैं प्राइस वो घटेगा, तो सा, सा, मतलब बिल्कुल जाहिर सी बात है कि प्रॉफिट यानी कि मुनाफा घटेगा। अगर मुनाफा घटेगा तो क्या होगा, बड़े-बड़े मैनेजर वगैरह लोगों को भी मुश्किल होगी, ठीक है। कॉर्पोरेट सेक्टर में भी नौकरियां जाएंगे, फिर से सैलरी कट होगा, बड़े-बड़े जो मैनेजर बैठे हैं उनका भी सैलरी कट होगा, उनको भी कहा जाएगा इस साल आपका बोनस नहीं है, और वो भी खर्च नहीं कर पाएंगे। हमारे देश में हम जानते हैं सिर्फ टॉप के लोग खर्च करते हैं, उनके हाथ में भी पैसा नहीं आएगा और कॉर्पोरेट का जो खर्चा है वो बढ़ेगा, मुनाफा कम होगा। और उससे क्या हो सकता है, ये एक बड़ी बात हो सकती है। जब कॉर्पोरेट का मुनाफा गिरने लगेगा तो स्टॉक मार्केट जो पिछले साल तेजी से ऊपर गया क्योंकि कॉर्पोरेट का मुनाफा बढ़ा था, वो भी गिरने लगेगा। और आप जानते हैं कि हमारे देश में जो अमीर लोग हैं वो बहुत सारा पैसा शेयर मार्केट में लगाते हैं और शेयर मार्केट से जो पैसा आता है उससे उनका धन संपत्ति और भी बढ़ जाता है। इस पे भी अब आंच आने वाली है, आ सकती है अगर सरकार कुछ ना करे तो। सरकार को इस वक्त बेझिझक, पिछले साल लगातार हमने कहा था, हम फिर कह रहे हैं सरकार को बेझिझक खर्चा बढ़ाना पड़ेगा। सिर्फ, आ, सिर्फ हेल्थ के लिए नहीं, सिर्फ एफसीआई को पैसे दे दिए ये नहीं, बेझिझक उनको कॉर्पोरेट को या बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट देकर गरीबों को बेसिक इनकम दे के, न्याय गरीबों के हाथ में पैसे डालकर खर्च बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो इस इकोनॉमी में हम और भी बुरी तरह फंसने वाले हैं और हम 5-6 साल पीछे चले जाएंगे।
भारत में कोविड महामारी का प्रकोप जारी है, जबकि दुनिया के बाकी देशों में इसका ग्राफ काफी हद तक नीचे जा रहा है। अब अमेरिका और यूरोप में फिर से आर्थिक विकास की संभावना है, जिससे उन देशों में कच्चे माल की खपत बढ़ेगी। इससे दुनिया भर में कच्चे माल के दाम बढ़ेंगे और साथ ही भारतीय कॉर्पोरेट जगत के खर्चे भी। भारत में कोविड यूं ही संकट बना रहा तो हमारे देश में चीजें बिक नहीं बिकेंगी और इससे कॉर्पोरेट का मुनाफा भी कम होगा। इसका मतलब सिर्फ गरीब और मध्य वर्ग नहीं बल्कि अमीरों को भी महामंदी का सामना करना पड़ सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 10 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के तीन लाख छाछठ हजार एक सौ इकसठ नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में तीन हजार सात सौ चौवन मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख तिरपन हजार आठ सौ अठारह मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में आठ हजार पाँच सौ नवासी मामलों की बढ़ोतरी हुई है।
देश में कोरोना से मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ छब्बीस लाख बासठ हजार पांच सौ पचहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख छियालीस हजार एक सौ सोलह लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित बयासी दशमलव तीन आठ फीसदी यानी एक करोड़ छियासी लाख इकहत्तर हजार दो सौ बाईस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर सैंतीस लाख पैंतालीस हजार दो सौ सैंतीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की सत्तर करोड़ एक लाख छिहत्तर हजार छह सौ तीन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से छह लाख नवासी हजार छह सौ बावन वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के तीस करोड़ सैंतीस लाख पचास हजार सतहत्तर सैंपलों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से चौदह लाख चौहत्तर हजार छह सौ छह सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। और आखिर में हम बात करेंगे Algeria के हीरक आंदोलन ने सरकार के एक नए निर्णय की निंदा की है, जिसका उद्देश्य देश में विरोध प्रदर्शन और रैलियों पर प्रतिबंध लगाना है। ये रिपोर्ट 9 मई को अल जजीरा ने प्रकाशित किया। आंतरिक मंत्रालय ने रविवार को सरकार के निर्णय की घोषणा की, जो कई एक्टिविस्टों और सरकार के आलोचकों के अनुसार फिर से शुरू होने वाले सरकार विरोधी प्रदर्शन को देखते हुए लिया गया है। ये विरोध प्रदर्शन कोरोना वायरस संबंधी प्रतिबंधों के कारण कई महीनों के अंतराल के बाद देश भर में फिर से शुरू होगा। रिपोर्ट के अनुसार सरकार को भय है कि हीरक विरोध प्रदर्शन जून महीने में निर्धारित आम चुनाव को लेकर लामबंद होगा और पिछले चुनावों की तरह जनता को प्रभावित करेगा। इसके परिणाम स्वरूप पिछली बार ऐतिहासिक रूप से 40% से कम मतदाता शामिल हुए थे। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।